Why I went to MG Road, Kochy तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि क्या क्या बताऊंगा नाइट लाइफ आफ कोची और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि मैं MG Road, Kochy क्यों हो गया वीडियो में लाच तक बने रहना अगर आप मेरे गोवा के वीडियो देख देखके परिसान हो गए हो इसलिए मैं आपको इंटर्टेन्मेंट करने के लिए कोची सिटी लेके आ गया हूँ अपनी कोची यात्रा के दोरान मैंने बहुत सारे अच्छे अच्छे प्लेसेज को विजिट किया है जो कि मेरे चैनल पर अवेलिबल है आप चेक कर सकते हैं लेकिन आज मैं आ गया हूँ कहां पर कोची सिटी की एक फेमस M.G. रोड पर जहां से मैं आपको नाइट लाइफ आफ एमजी रोड कोची या फिर ये कहें बहुत ही फेमस है कोची सिटी में अगर आप केरला की ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो आपको 100% कोची सिटी को अपनी ट्रिप में इंक्लूड कर लेना चाहिए क्योंकि कोची सिटी में बहुत ही मस्त मस्त रंगीन और इंटर्टेन्मेंट वाली चीजें अवेलेवल हैं अब MG रोड कोची पर जैसा कि आप माहौल देख सकते हैं आप मैं आपको सुरू से लेके अंत्र तक दिखाऊंगा ये एक स्ट्रीट है जहां पर आपको नेशनल से लेके सारे इंटरनेशनल ब्रैंड की यहां पर आपको सौप से दिखने वाली है नमबर एक चीज नमबर दो चीज रात होती ही यहां पर माहौल कुछ दूसरा हो जाता है लोगों का कहना है और मैं उसी को देखने के लिए यहां तक पहुँच गया हूँ तो आपको सब कुछ दिखाऊंगा सब कुछ बताऊंगा लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्रिस्ट है कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और सब्सक्राइब करके बे कोची शीटिक बेस्ट प्लेसेग कोची थिस प्लेसे वेडियोज अब चेक आउट कर सकते हैं केरला की कोची सिटी से लेटर बहुत सारे वीडियोज मिल जाएंगे अब MG Road की अगर बात की जाए तो MG Road कोची सिटी की फेमज जगोहों में से एक है चाहे अगर आप दिन में विजिट कर रहे हैं या रात में विजिट कर रहे हैं आपको यहाँ पर महोल बहुत ही रंगी नुमा दिखने वाला है केरला की कोची सिटी बहुत ही फेमस है और उसके साथ ही साथ एमजी रोड भी बहुत ही फेमस है एमजी रोड पर आपको बहुत सारे क्या मिलेंगे मेट्रो इस्टेशन यहीं से आप कहां पर जा सकते हैं यहां से आप कोची सिटी की अनफेमस जगों पर आप जा सकते हैं यह आप देख सकते हैं यहां पर मल्यालम फिल्मों की पूरे पोस्टर लगे हुए हैं और अभी नाइट सो चल रहा है रात के लगभग साड़े ग्यारा बज गए हैं और अभी यहां पर जितने भी लोग मूवी देख रहे हैं अभी एक थियेटर है मैं उसके सामने भी ले चलूँगा आपको तो बारा बज देखना की कितनी भीड निकलती है साड़े ग्यारा बज गए हैं भी रात के लेकिन माहौल देख सकते हैं आपकी यहां पर माहौल बिल्कुल चड़ रहा है बंद नहीं हुआ है पबलिक घूम रही है इंजोई कर रही है अपनी नाइट लाइफ का अपनी कोची ट्रिप का थोड़ा सा मैं आपको कोची सिटी की बारे में बताना चाहता हूँ कोची सिटी अरना कुलम के अंतरगत आती है इसलिए कुछ लोगों को डाउट रहता है कि अरना कुलम और कोची क्या है तो अरना कुलम के अंतरगत कोची सिटी आती है अरना कुलम क्या है डिस्ट्रिक है यह चीज़ आपको याद में दखने चाहिए अब रात होती ही क्या ह तो यहां पर फॉबिक टांसपोर्ट बंद हो जाता है रात के आठ वजए के बाद तो यहां पर आपको पॉबिक टांसपोर्ट रात में दिखने वाला नहीं है यहां पर सुनसान रास्ते या फिर सौपिंग मॉल या फिर कलब यहां पर फिलहाल एक ही कलब है जो कि मैं अपने नेक्ट वीडियो में दिखाऊंगा और बताऊंगा कि कोची में कलब कौन सा है लेकिन पब एन बार बहुत सारे हैं अगर आप बार एन पब में जाना चाहते हैं तो उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बना दूँगा लेकिन आज की जो वीडियो है के बल नाइट लाइफ आफ एमजी रोड से रिलेटेड है या फिर यह कहें एमजी रोड की नाइट में क्या क्या होता है यह चीज़ आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ यह जो ग्रैंड ग्रेल है बहुत फेमस है यहां पर अभी यह थियेटर इस थियेटर का नाम तो मुझे नहीं पता है फिलहाल कुछ भी हो बट यहां पर अभी आप देख सकते हैं अभी रात में बारा बज़े यह सब भीर निकल रही है मूवी देख के तो अभी बारा बजने के बाद यहां पर भीर सारी भीर स्ट्रीट मेनू भी बहुत ज्यादा फेमस है यहां पर मैंने लंच किया था चिकन एंड बर्गर बहुत ही मजा आया था तो यहां पर लोग रात में ऐसा ही महौल बना के रखते हैं और पूरी रात यह तो फिलहाल अभी बारा बज़े हैं अभी और टाइम होने दो उसके बहुत का महौल में आपको दिखाता हूँ कि आपको रियल नाइट लाइफ का मज़ा कोची सिटी में जरूर आएगा अभी मैं जहां से चल रहा हूँ इसके उपर क्या है मेट्रो ट्रैक है तो यहां से मेट्रो जाती है कोची सिटी के अन जगों पर जैसी कि यहाँ पर एक famous लूलू मॉल है वहाँ तक जाती है और एक famous चर्च है इडापली चर्च वहाँ तक आप metro का सहरा लेके जा सकते हैं मैं भी गया था तो आप भी जा सकते हैं बहुत ही अच्छी जगें हैं अगर आप कोची सिटी आ रहे हैं तो नाइट में घूमना बहुत ही जरूरी है नाइट में जब आप कोची सिटी बिजिट करोगे तो आपको रियल कोची की feeling आएगी और केरला वाली feeling आएगी और आप देख सकेंगे केरला की लोग कैसे enjoy करते हैं यह देखो यह देखो क्या चल रहा है यहाँ पर यह कान पकड़के खीच रही थी यह लड़किया एक दूसरे कहाँ तो यहाँ पर रात के बारा बच गये हैं लेकिन यहाँ पर लोग बेज़िजग घूम रहे हैं अपनी night life का enjoy कर रहे हैं किसी को किसी से कोई मतलब नहीं है और यहाँ पर रात होती ही यहाँ का महौल कुछ दूसरा रहता है मैं दूसरे तरफ जाने की कोशिश करूँगा और वहाँ पर भी आपको दिखाने का П्रयास करूँगा कि वहाँ पर कैसा महौल रहता है यहाँ पर छोड़ी छोड़ी बहुत सारी आपको ऐसी जैसी यह दिख रही है मैक डोनल्ड सारी ऐसी पतली पतली रास्ते दिखेंगी तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप उन पतली रास्तों में जैसे कि यहाँ पर है यहाँ पर भी एक पतली सी रास्ता है उन पत्ली रास्तों में रात में अकेले अंदर न जाएं ये आपके लिए best option होगा क्योंकि अगर आप रात में जाओगे तो रात में यहाँ पर बहुत सारे लोग घुनते रहते हैं अब यहाँ पर लोग आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा और दिखाऊंगा भी उन पत्ली रास्तों में जाकर जैसे यहाँ पर एक पत्ली रास्ता थी और यहाँ पर एक फेमस सौपिंग मॉल भी है एमजी रोड पर सेंटर स्कॉयर मॉल आप देख सकते हैं रात के बारा बजी का महौल कितने लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं फिलहाल मॉल क्लोज होने वाला है इसलिए यहाँ पर लोग बाहर आ गए हैं सब तो अभी हम लोग और आगे तरफ चलेंगे और नेश्ट वीडियो में आपको उन पतली और सीक्रेट रास्तों पर ले चलूँगा जहां पर मैं आपको जाने के लिए मना कर रहा हूँ और उस वीडियो को देख के आप लोग भी 100% नहीं जाओगे इन पर जैसे ये एक पतली रास्ता थी अब यहाँ पर आप देख सकते हैं सब मूवी देख के निकले हुए हैं मूवी देख के निकल के इंजॉय कर रहे हैं तो नेश्ट वीडियो में मैं आपको उन पतली रास पर ले चल के दिखाने वाला हूँ